हेलो दोस्तों नमस्कार आपका स्वागत है हमारे इस वेडियो में अगर आपके पास PC या लैप्टॉप नहीं है लेगिन फिर भी आपको अपने फॉन में C या C++ के कोड को रन कराना है तो आप कैसे करा सकते हैं तो C या C++ के कोड को रन कराने के लिए आपको इस एप्लिकेशन की जरत पड़ेगी तो इस एप्लिकेशन को आपन डाउनलोड कर लेते हैं प्लेश्टोर से तो play store को open कीजिए आप और play store को open करने के बाद आप बहाँ पर type कीजिए turbo c++ तो जब आप्लिकेशन आपको टॉप पर दिखाए देगे उस application को आप download कर लीजिए don't worry अगर आपको यह application नहीं मिल पा रही है play store पर तो link description में आप बहाँ से भी download कर सकते हैं तो चलिए इसको download करते हैं और इसको download करने के बाद इसको open करते हैं open करने के बाद आप continue और पर click कर देते हैं यह application कैसे काम करती है इसको समाझने के लिए मैं आपको एक यह star pattern वाला program run करा के दिखा देता हूं जसे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि यह application कैसे काम करती है यह जो program है इसको मैं tap कर लेता हूं अगर आपको keyboard open करना है तो keyboard लिखा हुआ है इस पर आप tap करेंगे तो keyboard open हो जाएगा और आपको इस application में कहीं पर भी point करना है तो उसके लिए इस application में cursor दिया जाता है उसकी मदद से आप जहाँ चाहें वहाँ पर भी point कर सकते हैं इसमें tap करना आपको थोड़ा सा टफ लग सकता है तो मैं इसमें code को tap कर लेता हूं मैं पर लेता है झाल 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 झाल